ये जो बड़ा कारखाना आप देख रहे हैं, ये एक बड़े व्यापारी नावेद चौधरी के डायमंड का कारखाना है। डायमंड कारोबारी हैं नावेद चौधरी, जो बड़े लंबे समय से डायमंड का व्यापार कर रहे हैं और ऐसे में इस कारखाने से 90 लाख रुपए के बने हुए डायमंड की चोरी की वारदात को अंजाम दिया जाता है। वारदात को अंजाम देने वाले और कोई नहीं बल्कि ये जो दो बदमाश आपको CCTV फुटेज में कैद दिखाई दे रहे होंगे, यही वो दो बदमाश हैं जिन्होंने 90 लाख रुपए 90 लाख रुपए के डायमंड से हाथ साफ कर लिया, यानी कि वहां से उसे लेकर ये चले जाते हैं। अब आपको ये दो बदमाश दिखाई दे रहे होंगे और दोनों बदमाश बाइक पर सवार होकर इस कारखाने के बाहर पहुंचते हैं। एक बदमाश बताया जा रहा है जो बाइक पर ही सवार होता है और दूसरा बदमाश हाथ में कटर लिए नीचे उतर जाता है और कटर के सहारे से ही वो शटर में लगे हुए दो तालों को काट देता है, उन्हें तोड़ देता है, उन्हें अलग कर देता है, उन्हें बाहर फेंक कर और उसके बाद शटर को ऊपर खोलता है। लेकिन CCTV फुटेज में जो दिखाई दिया उसके अनुसार पुलिस ने जो जानकारी दी उसके मुताबिक ये जानकारी निकलकर सामने आई है कि जब दो बदमाश वहां पर पहुंचते हैं तो सबसे पहले उनकी नजर वहां पर लगे हुए CCTV कैमरा पर पहुंची और उसके बाद उन्होंने जब वो CCTV कैमरा देखे तो वो थोड़ी देर के लिए डर भी गए और छुप भी गए। लेकिन उसके बाद एक बदमाश बताया जा रहा है जिसने उस कैमरे का, CCTV कैमरे का एंगल मोड़ दिया और उसके बाद एक बदमाश बाइक पर ही बाहर खड़ा होकर निगरानी करता रहा और दूसरा बदमाश शटर खोल के अंदर घुस जाता है और सात मिनट का समय बताया जा रहा है, सात मिनट का समय उस एक बदमाश ने अंदर लगाया और दूसरा बदमाश बाहर बाइक पर बैठकर निगरानी कर रहा था। एक बदमाश जो अंदर पहुंच जाता है उसने 90 लाख रुपए के बने हुए जो तैयार डायमंड वहां पर रखे थे वो हाथ साफ कर लिया उस पर से और उसके अलावा तीन लाख रुपए कैश बताया जा रहा है जो उसके साथ ही रखे हुए थे, उस नकदी को भी वो चोरी कर लेता है। लेकिन जो जानकारी है कि वहां पर कुछ और ज्वेलरी भी रखी हुई थी, लेकिन उस ज्वेलरी को वो हाथ तक नहीं लगाता। उसके बाद जैसे ही वो चोर बाहर आता है, वो बदमाश बाहर आता है, तो उसके बाद एक और उनको जानकारी मिलती है। जानकारी ये मिलती है कि पुलिस के सायरन की आवाज़ उन्हें सुनाई दे रही होती है, पुलिस की गाड़ी की जैसी उन्हें आवाज़ सुनाई देती है। उसके बाद जो बदमाश बाइक पर सवार होता है वो तो गली से निकल जाता है, गली में जैसे वो जाता है और वो वहां से गायब हो जाता है, फरार हो जाता है। और जो दूसरा बदमाश जो पैदल होता है वो पैदल ही एक और गली से निकल जाता है और वहां पर जाकर वो आगे जाकर गायब हो जाता है, फरार हो जाता है। हालांकि पुलिस इस पूरे मामले की CCTV फुटेज अलग-अलग, अलग-अलग कैमरों से खंगाल रही है ताकि उनकी लोकेशन का पता लग पाए कि आखिर वो इतनी बड़ी चोरी की वारदात को अंजाम देने के बाद आखिर कहां पर पहुंचे। डायमंड व्यापारी नावेद चौधरी को झटका तब लगता है जब रविवार को यानी कि कल सुबह वो अपने कारोबार के लिए पहुंचता है, अपने कारखाने में पहुंचता है। जैसे ही वो गद्दी पर बैठता है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि वो देखता है कि जो ऑर्डर पर उसने 90 लाख रुपए से तैयार किए हुए डायमंड रखे हुए थे, वहां पर तैयार करवा कर रखे हुए थे, वो वहां पर नहीं है। उसके अलावा तीन लाख रुपए नकदी भी वहां पर नहीं होती। CCTV फुटेज के अनुसार जो समय बताया जा रहा है वो रात का बताया जा रहा है, लगभग एक बजकर पचपन मिनट का बताया जा रहा है, यानी कि रात दो बजे। और उसके बाद अगले ही सुबह जो डायमंड कारोबारी है नावेद चौधरी, वो पुलिस को जानकारी देते हैं। पुलिस जब वहां पर मौके पर पहुंचती है तो इतनी बड़ी चोरी की वारदात की गंभीरता को देखते हुए एफएसएल की टीम को भी मौके पर बुलाया जाता है। एफएसएल की टीम जैसी वहां पर मौके पर पहुंचती है तो उन बदमाशों के जो फिंगरप्रिंट्स हैं उन्हें भी वो ले लेती हैं, उसके साथ साथ जो फुटप्रिंट्स हैं उन्हें भी वो ले लेती हैं। और जल्द पुलिस इस पूरे मामले की गहनता से जांच कर रही है कि आखिर वो कौन दो बदमाश है। हालांकि जो पुलिस ने अब तक जानकारी दी है उनके मुताबिक ये है कि ये कोई बाहर का व्यक्ति नहीं है, ये जो दो बदमाश हैं ये घर के ही भेदी हो सकते हैं या फिर कोई जानकार हो सकते हैं जिन्हें पहले से ही मालूम था कि उस कारखाने में 90 लाख रुपए के डायमंड तैयार रखे हुए हैं। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि इस वीडियो को देखें और इसे शेयर भी करें। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।